दोस्तों पचास और साथ का दश्रक एक ऐसा दौर माना जाता रहा है जिसमें कई बहतरीन कलाकार आए और उन कलाकारों ने अपने दमदार अभिने से हर किसी को अपना मुरीद बना लिया और उन्हीं में से एक नाम शामिल होता है दिलीब कुमार जी का जिन्होंने बॉलिव का एक जाना माना नाम है जिन्होंने अपने हर अभिने का लोहा मनवाया है यही वज़ा है कि आज इन्हें बॉलिवुड इंडास्ट्री में किसी पहचान की जरूरत नहीं है लेकिन दोस्तों आप इनके बारे में तो सब जानते होंगी पर आज हम आपको दिलीब कुमार के पुराने घर से रूबरू करवाने वाले हैं जहां दिलीब कुमार जी का जन्म हुआ था जो की आजादी से भी पहले बनवाया गया था और आज भी मौजूद है तो चलिए आज हमारी इस वीडियो में हम आपको दिलीब कुमार के पुराने घर से रूबरू करवाते हैं ल इनका परिवार साल 1930 को भारत आ गया था और दिलीब कुमार ने मुंबई से ही अपनी पढ़ाई पूरी की है इसी दौरान उन्हें आक्टिंग का कीड़ा काट गया था और उन्होंने फिल्मों में जाने का मन बना लिया और काफी स्ट्रगलिंग के बाद साल 1944 में आई फिल्म जुआर भाटा से अपने करियर की शुरुआत की और इस फिल्म में किये गए इनके दमदार अभिनेय ने हर किसी को इनका दीवाना बना दिया था अपने डाशिंग लुक के लिए हमेशा से ही जाने जाते रहे अभिनेता दिलीब कुमार उस समय हर किसी के दिल की धड़कन बन गए थे जिन्होंने इस फिल्म को करने के बाद विधाता, दुनिया, कर्मा, मुगले आजम, इजाजत और सौदागर जैसी कई फिल्मों में काम किया और इन फिल्मों में काम कर प्रसिर्धी भी हासिल की जहां हमेशा से ही दिलीब कुमार निर्माता और निर्देशकों की पहली पसंद रहे हैं लेकिन बढ़ती उम्र के साथ इन्होंने साल 1998 में आई फिल्म किला के बाद बॉलिवूड इंडर्श्वी को अलविदा कह दिया था ये फिल्म दिलीब कुमार की आखरी फिल्म रही थी लेकिन आज भी दिलीब कुमार बॉलिवूड में एक बहतरीन अभिनेता की श्रेणी में शुमार है जो कि आज 97 साल के हो चुके हैं और अपनी जिंदगी के आखरी पड़ा उपर हैं लेकिन बात करें इस दमदार अभिनेता के पुराने घर के बारे में तो आपको बता दें कि ये पुराना घर आजादी से भी पहले बनवाया गया था जो कि आज काफी जर्जर हालत में है बताय जाता है कि इस घर को साल 1915 में बनवाया गया था जिसमें दिलीब कुमार का बचपन गुज़रा है और इनके माता-पिता यहीं के रहने वाले थे और दिलीप कुमार का ये घर आज भी उनके माता-पिता और उनके बचपन की यादों से जुड़ा हुआ है। लेकिन अब दिलीब कुमार मुंबई के जुह स्थित आली शान घर में रहते हैं जिसकी कीमत करोडों में बताई जाती है इसके अलावा दिलीब कुमार का मुंबई में 4 करोड का बी एच के फ्लाट भी है जो दिखने में बेहधी खूबसूरत है आपको बता दें कि जिस घर में दिलीब कुमार रहते हैं उस घर को उन्होंने अपनी सुवधा की हर चीज का ध्यान रख कर बनवाया है जिसमें आपको जरूरतों की चीजे ही देखने को मिलेंगी इस आलिशान घर में पारकिंग के अलावा एक बड़ा सा गार्डन एरिया भी है जो बेहधी खूबसूरत है इनके इस घर को काफी सुन्दर लुक दिया गया है इनके घर की हर दिवार को काफी अलग-अलग कलर के पेंट से सजाया गया है साथ ही अपने लिविंग रूम को इन्होंने पिंग कलर के पेंट और अपने सभी अवार्ट से सजा रखा है तो दोस्तों आपको दिलीब कुमार के पुराने और नए घर से रूबरू होकर कैसा लगा आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं साथ ही बॉलिवर्ड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें